Friends, welcome to my channel NCERT Samradh classes. Today we will know about pronoun, what is pronoun and kinds of pronoun. अगर फ्रेंड्स आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम आप तक पहुंचा रहे हैं english grammar और उसके साथ ही class 6 to 12 NCERT science book Hindi and English both medium में, प्लस एक्सरसाइज। ठीक है, उसके हम एक्सरसाइज भी सोल्व करा रहे हैं। तो देखो, फर्स्ट हम जानेंगे कि pronoun, जैसे कि आपको हिंदी में पढ़ा होगा pronoun को क्या बोलते हैं, सर्वनाम बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पे तो आप जो शब्द यानी कि a word that is use for a noun is called a pronoun, यानी कि जो शब्द नाउन के जगह पर यूज किए जाते हैं, ठीक है, वो pronoun कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए आप सपोज करो कि हम एक वर्ड यानी कि एक सेंटेंस बनाते हैं कि Ram is a boy, Ram एक लड़का है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे इस सेंटेंस के अंदर जो सब्जेक्ट यूज किया वो क्या है, राम। और राम हमने पढ़ा है कि राम क्या है, एक नाम है किसी पर्सन का, तो पर्सन का नाम क्या हुआ तो ये क्या है, नाउन हो गया। ठीक है, तो यानी कि नाउन है। अब मान लो हम राम की जगह अगर हम यूज करें ही और लिख दें he is a boy, वह एक लड़का है। ठीक है, तो देखो हमने राम की जगह कौन सा वर्ड यूज किया, ही। तो हमने ये राम क्या था, नाउन था, और नाउन की जगह हमने ही यूज कर दिया, तो ही क्या बन गया, एक pronoun हो गया। ठीक है, इसके अंदर तो वही बात बता रहे हैं यहाँ पे कि a word that is use for a noun is called a pronoun, यानी कि जो शब्द नाउन की जगह यूज किया जाता है वो pronoun कहलाता है। देखो यहाँ पे pro means pre, noun, noun यानी कि जो नाउन की जगह नाउन के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, मीनिंग को समझो, समझने से आपको पता चल जाएगी कि प्रो ठीक है, यानी कि फॉर इसके अंदर, और नाउन यानी कि नाउन के जो दे रखा है नाम है किसी भी वर्ड का, उसके लिए जो वर्ड यूज किया हमने वो क्या है, pronoun है। फॉर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे दे रखा है he is reading, वह पढ़ रहा है, और पीटर is reading, तो पीटर यहाँ पे क्या था, नाउन था। अब नाउन की जगह इसने पीटर की जगह यूज कर दिया ही, he is reading यानी कि वह पढ़ रहा है और पीटर पढ़ रहा है, तो यहाँ पे ही क्या बन गया, pronoun बन गया। जैसे हमने ये एग्जाम्पल लिया था उस टाइप से। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा pronoun क्या होता है। अब आता है kinds Of pronoun. ठीक है, अब प्रोनाउंस के kinds ऑफ यानी pronoun के प्रकार देखो, personal pronoun यानी कि निजवाचक सर्वनाम। अगर आप इसको एकदम गहराई से थोड़ी अपने जो हिंदी आप मदर टंग में समझने की कोशिश करोगे तो बहुत ही ईजी है, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। आप फिर जो भी सेंटेंस वगैरह में से आसानी से पुट आउट कर सकते हो प्रोनाउंस को। रिलेटिव pronoun संबंधवाचक सर्वनाम। इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव मीन्स यानी क्या होता है, प्रश्नवाचक, तो प्रश्नवाचक सर्वनाम। डेमोस्ट्रेटिव यानी कि संकेतवाचक। डिस्ट्रीब्यूटिव विभाजितीकरण। indefinite अनिश्चित वाचक, रिफ्लेक्सिव कर्मवाचक, ठीक है, इम्फेटिक दृढ़वाचक और रेसिप्रोकल पारस्परिक, एंड लास्ट है एक्सक्लेमेटरी pronoun यानी कि विस्मयादि बोधक। जैसे हम एक्सक्लेमेटरी जो हम आपने देखा होगा ना इस तरह से जो साइन लगाते हैं, ठीक है, ये वाला, ये एक्सक्लेमेटरी साइन बोलते हैं इसको, ठीक है। तो ये होता है विस्मयादि बोधक। तो ये 10 kinds Of pronoun है, ठीक है। तो हम देखते हैं अभी फर्स्ट personal pronoun. अब फर्स्ट ए pronoun, a pronoun that indicate person is called a personal pronoun, यानी कि वह pronoun जो इंडिकेट करे किसी पर्सन को वो personal pronoun कहलाता है। अब देखो हमने जो पहले क्या पढ़ा था, पर्सन के बारे में पढ़ा था, जो हमने अपनी पिछली जो टॉपिक लिया था, पिछली जो वीडियो थी उसके अंदर हमारा टॉपिक था pronoun, sorry person, types of person और how many kinds of person. तो देखो यहाँ पे ये आ गया, तो हमने पढ़ा था first person, second person, third person, ठीक है। तो इसमें वो ही दे रखा है personal pronoun के अंदर कि जो पर्सन है तो उसके अंदर इंडिकेट कर रहे हैं किसी पर्सन को, यानी कि pronoun इंडिकेट करेंगे किसी पर्सन को तो वही personal pronoun कहलाता है, ठीक है। जैसे फर्स्ट पर्सन के अंदर सिंगुलर क्या है, आई, आई का प्लूरल क्या बन जाएगा, we, singular me, plural us, my, mine का our, ours और my self का our self, ठीक है। ये इसके अंदर क्या है, फर्स्ट पर्सन है। फिर सेकंड पर्सन के अंदर singular you, your, you, you, your, yours, your, yours, yourself, yourself. तो देखो यहाँ पे ये सारे क्या है, I, we, you, your, he, she, it, they, ये सारे हैं सब्जेक्ट। यानी कि जब सब्जेक्ट हम कोई भी सेंटेंस बनाएंगे तो सेंटेंस के आगे यानी कि जो सब्जेक्ट है वो हमारा ये सब्जेक्ट में आएगा, ठीक है। और आप हमेशा कोई भी सेंटेंस देखते हो तो उसके आगे वर्ड होता है, यही वर्ड आते हैं, ठीक है, इनके सब्जेक्ट के अंदर। Me, us, you, your, him, her, it और दैम, ये सारे क्या है, ऑब्जेक्ट है, ठीक है। इसके अंदर ये फर्स्ट पर्सन हो गया, ये सेकंड और ये थर्ड पर्सन। फिर आता है possessive, my, mine, your, yours, your, yourself, his, her, its और देयर, ये सारे पोसेसिव हो गए। और reflexive, myself, ourself, yourself, yourself, himself, herself, itself और देमसेल्फ, ये सारे क्या है, पोसेसिव हो गए। तो ये जो थ्री पर्सन है kinds ऑफ, ये सारे क्या है, personal pronoun है, ठीक है। इसके अंदर तो ये सारे पर्सनल हमारे pronoun हो गए इसके अंदर। अब देखो यहाँ पे जो एक्सरसाइज दे रखी है इसके अंदर हम देख लेते हैं एक दो फिलिंग ब्लैंक्स इसमें कि John lives in Mumbai blank is a doctor. अब देखो यहाँ पे जॉन आपको पता है नाउन है, जॉन मुंबई में रहता है और ब्लैंक is a doctor. अब नाउन की जगह हम यहाँ पे नाउन तो यूज नहीं कर सकते, हम यहाँ पे क्या यूज करना है, हमें यहाँ पे यूज करना है personal pronoun. तो इसमें क्या लिखेंगे हम, he is a doctor, ठीक है। तो इसमें क्या आ जाएगा, pronoun ही आ जाएगा। तो अब देखो ही क्या आया, यानी कि हमारा थर्ड पर्सन आ गया, और थर्ड पर्सन के अंदर देखो यहाँ पे क्या है, ये सेंटेंस बना इसके अंदर, तो इस सेंटेंस के अंदर ही लिखा हमने, तो ये हमारा क्या बन गया, आया ना सब्जेक्ट। और यहाँ पे हमने क्या पढ़ा था कि जो I, we, you, your, he, she, it, ये सब क्या है हमारे सब्जेक्ट ही है, तो इसके अंदर ये क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। ठीक, नेक्स्ट देखो इसके अंदर इसी तरह से all the people like blank because, यानी कि सभी लोग उसे पसंद करते हैं। ऑल the people like, अब देखो ऑल the people like, तो इसका ही है, अब ही का क्या बन जाएगा, हिम, इसके अंदर, तो लाइक यहाँ पे क्या आ जाएगा, हिम आ जाएगा। ठीक है, उसे पसंद करते हैं। ठीक, इस तरह से आप कर लोगे, यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक, अब ये था हमारा personal pronoun, आपको पता चल गया होगा इस तरह से इसमें ये क्या है, सब्जेक्ट है। ठीक है, और ये हमने हिम भरा तो यहाँ पे ये क्या बन गया, इसका ऑब्जेक्ट हो गया। ठीक है, इस पे अब नेक्स्ट हम देखते हैं, ये था हमारा personal pronoun. नेक्स्ट आता है हमारा रिलेटिव pronoun. रिलेटिव pronoun के अंदर देखो, यानी कि किसी भी रिलेशन के बारे में शो करे, रिलेशन को दिखाए कि pronoun which show relation is called relative pronoun, यानी कि वह pronoun जो रिलेशन को शो करे वो क्या कहलाता है, रिलेटिव pronoun. जैसे कि the girl whom you meet yesterday was my sister, यानी कि वो लड़की जिससे तुम कल मिले थे वो मेरी बहन है। तो इसमें क्या था कि वह लड़की, यानी कि लड़की जिससे तुम, यानी कि इसमें क्या है, रिलेशन दिखा रहा है बीच में, यानी कि कंजक्शन जोड़ रहा है किसी वर्ड, दोनों जो सेंटेंस है कि वह लड़की जिससे तुम मिले थे, किससे मिले थे, जिससे, ठीक है, वह मेरी बहन थी। ठीक है, वो मेरी बहन थी। तो इसके अंदर the girl whom, तो इसके अंदर जो कनेक्ट कौन कर रहा है सेंटेंस को, इसके अंदर यहाँ पे whom, the girl whom you meet yesterday was my sister, तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, ये क्या है, रिलेटिव, क्योंकि इसको शो कर रहा है। The pen which you have taken is mine, यानी कि जो आपने पेन लिया, तुम्हारे पास जो पेन है वह मेरा है। तो इसके अंदर जो यानी कि विच, तो इसके अंदर जो शो कर रहा है कि पेन को, यानी कि जो पेन, तो इसके अंदर क्या है, ये विच आ गया, तो विच क्या है इसमें, रिलेटिव। उसी तरह से this is the lady whom everybody praises, तो इसके अंदर क्या आ गया, होम। ठीक है, जो इसके अंदर यहाँ पे होम विच होम, तो ये क्या है, pronoun, रिलेटिव pronoun हो गए। ठीक है, इसके अंदर जो आपस में रिलेशन शो कर रहे हैं, दिखा रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे देखो एग्जाम्पल में कि यस्टरडे, कल, I meet a I met a lady blank was an American by birth. तो इसमें क्या आ जाएगा, हुम, ठीक है, यानी कि कल जिसमें लेडी से मिला था वह जन्म से ही अमेरिकन थी। तो हुम इसमें क्या कर रहा है, दोनों वर्ड को यानी कि कनेक्ट कर रहा है, इसमें क्या दिखा रहा है, रिलेशन दिखा रहा है, ठीक है, इसके अंदर। तो ये क्या हो गया, रिलेटिव pronoun हो गया। नेक्स्ट हमारा आता है इंटेरोगेटिव pronoun. अब देखो वर्ड से ही पता चला इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव मीन्स प्रश्नवाचक यानी कि क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो इसके अंदर सिंपल सा यानी कि एक ट्रिक है, यहाँ पे जहां भी आपको क्वेश्चन मार्क दिखाई दे, ठीक है, तो वहीं पे समझ लेना कि वो इंटेरोगेटिव pronoun है। या फिर जो क्वेश्चन मार्क दिखाई देगा आपको तो वहां पे देखना WH या H से वर्ड स्टार्ट होगा, यानी कि जो सब्जेक्ट होगा वो WH या H से स्टार्ट होगा, ठीक है, इसके अंदर। तो ये सारे क्या है, इंटेरोगेटिव होगा। और लास्ट में आपको सबसे सिंपल ट्रिक है, वहां पे आपको क्वेश्चन मार्क दिखाई देगा तो वो इंटेरोगेटिव pronoun हो जाएगा। तो a pronoun which asks a question is called a interrogative pronoun, यानी कि जिस pronoun के अंदर क्वेश्चन पूछ रखा हो, प्रश्न पूछ रखा हो, वो इंटेरोगेटिव pronoun कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देखो, who won the match, यानी कि मैच कौन जीता, तो हु कौन, हु तो यहाँ पे पर्सन पूछ रखा है, ठीक है, इसके अंदर, तो यहाँ पे ये क्या है, हु है। Next which is her pen, तो इसके अंदर विच हो गया, हुम हो गया। Which of these books do you like, तो यहाँ पे विच हो गया, तो इसके अंदर क्या है, ये सारे इंटेरोगेटिव pronoun हो गए, ठीक है। तो लास्ट में कि जहाँ पे क्वेश्चन मार्क है इंटेरोगेटिव pronoun कहलाएंगे, ठीक। नेक्स्ट आता है डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun, ठीक है, मीन्स संकेतवाचक सर्वनाम। तो एक pronoun which demonstrate, यानी कि वह pronoun जो संकेत दे किस पे, a noun, an object, a complement, ठीक है। हम पढ़ चुके हैं पहले भी, नाउन क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है और कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, ठीक है। और जो प्रीडिकेट वगैरह यानी कि एक्सेट्रा, इन सब के बारे में डिमॉन्स्ट्रेट करे वो क्या कहलाता है, डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun. फॉर एग्जाम्पल के लिए this is your result, यह आपका परिणाम है, ठीक है, या फिर यह तुम्हारा परिणाम है। तो इसके अंदर देखो your result, your result के ऊपर ये क्या कर रहा है, संकेत कर रहा है, ठीक है। इसके अंदर कि दिस, यह, कि यह तुम्हारा रिजल्ट है, तो दिस ये इसमें क्या आ गया, demonstrative pronoun. That was a silly mistake, silly means होता है मूर्खतापूर्वक, ठीक है, यानी कि मूड, यह तुम्हारी मूर्ख, एक मूर्खतापूर्वक गलती थी, वह दैट, वह यानी कि वह एक मूर्खतापूर्वक गलती थी, तो सिली मिस्टेक तो क्या थी, वह दैट, तो दैट इसके अंदर क्या आएगा, डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun. नेक्स्ट जैसे these are my books, ये मेरी पुस्तकें हैं, तो इसके अंदर क्या है, दे, ठीक है, यानी कि संकेत से उसमें दर्शा रहा है। और those were my friends book, तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, दोज, तो ये दोज से संकेत से यानी कि डिमॉन्स्ट्रेट कर रहा है, तो डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun, ठीक है, इसके अंदर। नेक्स्ट आता है डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun यानी कि विभाजितीकरण। A pronoun which distribute a group और a pair is called a distributive pronoun, यानी कि वह pronoun जो डिस्ट्रीब्यूट करे यानी कि विभाजित कर दे कि किसी ग्रुप में या किसी पेयर के अंदर, तो वो डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun कहलाता है। जिसकी ईच, ठीक है, हम कोई भी सेंटेंस जैसे बोलते हैं तो उसके अंदर बीच में ला देते हैं कि ईच वर्ड आ जाता है, every, either, neither, anyone, none etcetera, इस तरह से। तो ये क्या करते हैं, उस सेंटेंस को यानी कि डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, ठीक है, यानी कि जो भी उसके अंदर बता रखा है उसमें, तो ये सारे क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun हो गए। जिसके each of these pens will be sold, कि each of these pens will be sold. देखो ईच मीन्स यानी कि प्रत्येक, तो इनमें से प्रत्येक पेन बेचा जाएगा, ठीक है, तो इनकी पेन बेचा जाएगा, कौन सा, इनमें से प्रत्येक, यानी कि जो एक एक पेन है वो इनमें से बेचा जाएगा। तो देखो इसमें पेन क्या थे, पेन्स यानी कि ग्रुप में थे, तो इसको क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया कि इनमें से प्रत्येक पेन बेचा जाएगा, कि एक एक पेन प्रत्येक मीन्स यानी कि एक एक पेन करके इसमें से प्रत्येक बेचा जाएगा, यानी कि सारे पेन इसमें से बेचे जाएंगे। तो ये क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूट हो गया। तो इसमें ईच क्या आ गया यहाँ पे, डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun, ठीक है, each of. Next, none of the student can solve it, कि कोई भी विद्यार्थी इसे हल नहीं कर सकता। I shall be thankful to God, यानी कि मैं भगवान का आभारी रहूं। नन ऑफ, तो देखो कोई भी स्टूडेंट्स यानी कि कोई भी, तो स्टूडेंट्स क्या था, ग्रुप में था। स्टूडेंट्स आपको पता है बहुत सारे जो विद्यार्थी एक साथ होते हैं स्टूडेंट्स उसके अंदर, तो क्या हो गया, नन ऑफ, यानी कि कोई भी विद्यार्थी इसे हल नहीं कर सकता, तो कोई भी, तो इसको क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, none of, none of sorry. तो इसके अंदर नेक्स्ट आता है either of this student must have taken it, यानी कि किसी एक विद्यार्थी के पास, किसी यानी किसी भी विद्यार्थी, इनमें से किसी विद्यार्थी के पास होगा या इनमें से किसी विद्यार्थी ने ये लिया है। तो विद्यार्थी यानी कि आइदर यानी कि कोई भी एक विद्यार्थी उसमें से हो सकता है, ठीक है, इसके अंदर। तो इसके अंदर क्या आ गया, either of. Neither of your friends will come, यानी कि तुम्हारा कोई भी फ्रेंड नहीं आएगा। तो इसमें क्या था, फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स क्या था, ग्रुप में इनके बहुत सारे फ्रेंड्स थे, तो नाइदर ऑफ कोई भी नहीं आएगा, तो बहुत सारे को इसने डिवाइड कर दिया, कोई भी मीन्स यानी कि उसमें से एक भी नहीं आएगा, तो ग्रुप को उसने क्या कर दिया यहाँ पे, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun हो गया, ठीक है।
ऑफ है यहाँ पे, तो ये often found after distributive pronoun. Of है ये हमेशा इसके साथ डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun होगा उसके साथ मिलेगा। तो ये भी आपकी एक हिंट होगी कि जो डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun होगा उसमें ईच, नन और आइदर, नाइदर, तो इसके साथ में आपको ऑफ मिलेगा, ठीक है। इसके अंदर तो ये क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun हो गया। नेक्स्ट हमारा आता है indefinite pronoun. Indefinite means indefinite अनिश्चितवाचक, ठीक है, यानी कि जो निश्चित ना हो। इसके अंदर a pronoun which is indefinite is called an indefinite pronoun, ठीक है। इसके अंदर ये कि जो इंडेफिनेट हो जो pronoun, see all, some, one, many, few, somebody, nobody, ठीक है, एक्सेट्रा, ये सारे क्या है इंडेफिनेट, यानी कि यहाँ पे इसकी कोई अमाउंट नहीं है कि ये अनलिमिटेड है इसके अंदर, यानी कि इसकी कोई लिमिट नहीं दिखा रखी। जैसे आप कहोगे मुझे कुछ बुक दे दो, तो आपने कहा है कुछ बुक दे दो, तो कुछ में 2 बुक भी आ सकती है, 3 books, 1 books, 4 books, 5 books. एक आप कहोगे मुझे 2 बुक्स चाहिए, 2 पेंसिल चाहिए, ठीक है, इसके अंदर। लेकिन यहाँ पे इसमें कोई भी उसके अंदर क्वांटिटी या कोई भी अमाउंट वगैरह कुछ नहीं बता रखा, ठीक है, इसके अंदर यहाँ पे तो ये इंडेफिनेट है इसमें, ठीक, ये कि many, few, somebody, nobody, all, ये सारे से none will come to help you, यानी कि कोई भी आपकी मदद के लिए नहीं आएगा, ठीक है। तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, नन, यानी कि कोई भी, ठीक है। इसके अंदर a few can build houses, यानी कि कुछ, एक कुछ यानी कि घर बना सकते हैं, तो इसके अंदर ये फ्यू यानी कि कुछ, कुछ में क्या, यानी कोई वो नहीं है, इसके अंदर इंडेफिनेट है ये भी, ठीक है। One should know one's job, तो इसके अंदर भी वन should यानी कि एक को, इसके अंदर यहाँ पे तो एक में कौन एक, इसमें कुछ बता नहीं रखा, तो ये भी इंडेफिनेट हो गया। मैनी have been failed, इसमें से कई फेल हो चुके, तो इसके अंदर भी यहाँ पे कई, तो कई में भी पता नहीं कौन कई, ठीक है, इसके अंदर तो मैनी भी इसमें क्या आ गया, इंडेफिनेट आ गया, ठीक है। तो ये था हमारा indefinite pronoun. नेक्स्ट आता है रिफ्लेक्सिव pronoun. रिफ्लेक्सिव मीन्स यानी कि कर्मवाचक pronoun. तो a pronoun which reflect the action towards the subject is called a reflexive pronoun, यानी कि जिस pronoun के अंदर जो एक्शन रिफ्लेक्ट हो रहा है उसके साथ में, तो वो क्या होगा, रिफ्लेक्सिव pronoun. जैसे कि हमने पीछे जो पर्सन में पढ़ा था my self, her self, your self, ये जो भी सेल्फ और सेल्फ वाले pronoun है ये सारे क्या आ जाएंगे, रिफ्लेक्सिव pronoun आ जाएंगे, ठीक है। कि she hurt herself while playing, तो इसके अंदर क्या आ गया, herself. You have invented this machine, तो इसमें yourself, I shall do it myself, he solve this his problem himself, तो इसमें हिमसेल्फ, यानी कि जिसके पीछे भी सेल्फ सेल्फ आ गया, ये सारे क्या हैं, रिफ्लेक्सिव pronoun आ जाएंगे। इसके अंदर देखो ये एक्शन दिखा रहा है, ठीक है, यहाँ पे यानी कि रिफ्लेक्स ऑफ the action कर रहा है इसके अंदर कि she hurt हर सेल्फ यानी कि उसने उसका दिल दुखाया, यानी कि उसको हर्ट किया, दुखी किया, वाइल प्लेइंग, ये जब वो खेल रहे थे, ठीक। इसके अंदर तो यहाँ पे ये इसमें एक्शन शो कर रहे हैं कि जो एक्शन हो रहा था तो उसके अंदर वो रिफ्लेक्शन दिखा रहे हैं, ठीक, सब्जेक्ट के साथ। तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग रहेगा, यानी कि सब्जेक्ट इसमें सी आया तो सी का क्या बनेगा, हर, और हर के साथ में रिफ्लेक्शन क्या आ जाएगा, सेल्फ, तो हर सेल्फ। You आया, यू का your self, आई, आई का माई और फिर my self, और ही का हिम सेल्फ। इस तरह से सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ये इसमें एक्शन है, ठीक है, टुवर्ड्स। नेक्स्ट आता है हमारा इम्फेटिक pronoun यानी कि दृढ़वाचक। तो pronoun which is use for emphasis is called an emphatic pronoun, यानी कि जो pronoun के अंदर जो इम्फेसिस का यूज किया जा रहा हो, ठीक है, इसके अंदर वो सारे क्या हो गए, इम्फेटिक pronoun. देखिए I myself is enough to solve the problem. तो इसमें क्या है कि समस्या का समाधान करने के लिए मैं ही काफ़ी हूँ, ठीक है, यानी कि आई my self यानी कि मैं ही काफ़ी हूँ समस्या का समाधान करने के लिए, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है, my self, ठीक, इसके अंदर तो ये क्या है, इम्फेटिक pronoun, यानी कि अपने आप को ही कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहा है खुद ही, इसमें पूरा कॉन्फिडेंस के साथ में कह रहा है, यानी कि दृढ़वाचक हो गया कि myself, I myself is enough to solve the problem. Next, you yourself will return my money, यानी कि तुम ही मेरे पैसे लौटाओगे इसके अंदर। तो यहाँ पे भी इसमें पूरे कॉन्फिडेंस यानी कि उसकी तरफ पूरे जो दृढ़वाचक संकेत से और उस तरह से पूरी कह रहा है कि you yourself will return my money, तो इसके अंदर क्या आ गया, yourself. He himself knows me very well, तो इसके अंदर क्या है यहाँ पे, ही हिमसेल्फ, तो यहाँ पर भी क्या है, हिमसेल्फ के अंदर। They themself will have to earn money, तो they themself, ठीक है। तो जो रिफ्लेक्सिव pronoun है उसका जो यूज वर्ब के बाद होगा, बट इम्फेटिक pronoun के अंदर जो वर्ब से पहले होगा। देखो अभी इससे पहले हमने पढ़ा था रिफ्लेक्सिव pronoun, तो रिफ्लेक्सिव pronoun के अंदर मैंने बताया था कि हर सेल्फ, your self और ये आएगा, तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, इम्फेटिक सॉरी रिफ्लेक्सिव pronoun, लेकिन यही इसके अंदर इम्फेटिक के अंदर आ रहा है। तो यहाँ पे देखो ये क्या है, एक्शन टुवर्ड्स the subject इसके अंदर, तो ये क्या है, वर्ब के बाद आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। जैसे कि have must this machine yourself, ठीक है, I shall do it myself, तो यहाँ पे क्या है, पहले वर्ब का यूज हो रहा है, फिर वर्ब के बाद इसमें यूज हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, रिफ्लेक्सिव में। और इसके अंदर वर्ब से पहले यानी कि बिल्कुल सब्जेक्ट के साथ यूज हो रहा है इसके अंदर। ये आप दोनों डिफरेंस याद रखना, ठीक है। जो वर्ब के बाद होगा रिफ्लेक्सिव और वर्ब से जो पहले हो जाएगा वो क्या होगा, इम्फेटिक pronoun.
ठीक, कि she did it herself without any guidance, इसके अंदर यहाँ पे तो देखो डिड क्या है, यहाँ पे वर्ब है और हर सेल्फ आ रहा है, तो हर सेल्फ किसके बाद आ रहा है, डिड के बाद आ रहा है, तो डिड के बाद आ रहा है, तो इसमें क्या हो गया, ये रिफ्लेक्सिव pronoun हो गया, ठीक है। और यहाँ पे देखो she herself did it in hurry without any guidance, तो इसके अंदर देखो हेल्पिंग वर्ब बाद में आई है, ठीक है, ये वर्ब बाद में आई है और जो एक्शन जो बता रखा है इसके अंदर जो यूज है इम्फेसिस वो पहले है, हर जो pronoun पहले यूज हुआ है इसके अंदर यहाँ पे, तो ये क्या है इम्फेटिक pronoun, दोनों में ये डिफरेंस रहेगा, ठीक है। इसके अंदर कहीं आप देखो वर्ड की सेल्फ आ रहा है पीछे pronoun के पीछे, तो इसके अंदर ये आ जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि जो वर्ब के बाद आएगा वो रिफ्लेक्सिव, जो वर्ब से पहले आएगा इम्फेटिक pronoun, ठीक। नेक्स्ट हमारा आता है रेसिप्रोकल pronoun, यानी कि पारस्परिक सर्वनाम। तो pronoun which show relation with one another each other is called a reciprocal pronoun, कि जो pronoun शो करे रिलेशन को एक दूसरे के साथ, ठीक है। इसके अंदर जैसे कि all the enemies kill one another, यानी कि सारे दुश्मन एक दूसरे को मारते हैं, तो इसके अंदर क्या दिखा रखा है, वन अनदर यानी कि एक दूसरे को, ठीक है। इसके अंदर तो वन अनदर क्या होगा, reciprocal. The two girls hate each other, यानी कि दो लड़कियां आपस में एक दूसरे से जो नफरत करती है, तो इसके अंदर क्या आ गया, ईच अदर, ठीक है, एक दूसरे से, ठीक। तो इसके अंदर रूल्स में क्या है कि जो ईच अदर का यूज होगा फॉर टू पर्सन में और वन अनदर का यूज होगा मोर देन टू पर्सन, यानी कि जो केवल दो पर्सन होंगे तो उसके अंदर ईच अदर का यूज होगा। जैसे यहाँ पे क्या है, टू गर्ल्स, तो टू गर्ल्स का यूज हो रहा है, टू का यूज हो रहा है तो ईच अदर। और यहाँ पे देखो ऑल the enemies, यानी कि टू से ज्यादा है, यहाँ पे पता नहीं कितने ज्यादा, 2 से 3 है, 4 है, 5 है, कुछ नहीं पता, तो यहाँ पे क्या आएगा, वन अनदर, ठीक है, यानी कि one another use for more than two persons. ये था हमारा रेसिप्रोकल pronoun. तो हमारा pronoun वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया है। I hope you like my video. If you like my video please like and share it. Thanks for watching my video.